स्वागत है आप सभी का एक बार फिर। आप देख रहे हैं छत्तीसगढ़ का ओपिनियन पोल। आप छत्तीसगढ़ के ओपिनियन पोल का फाइनल नंबर फाइनल रीजन के साथ खुलने जा रहा है आपकी स्क्रीन पर। लेकिन ये हमारे साथ जो बहुत सारे उत्सुक बालक बैठे हुए हैं, इन्होंने खूब तैयारी की है, बहुत सवाल है इनके पास पूछने के लिए। कुछ इनके सवाल जो एक्सपायर हो गए क्योंकि वो तेलंगाना पर थे, तेलंगाना से हम बढ़ के छत्तीसगढ़ पर आ गए, लेकिन इन्होंने फिर पढ़ाई की है, छत्तीसगढ़ पर ही सवाल पूछना चाहते हैं, तो इनके कुछ सवाल ले लेते हैं, फिर मैं आपके सामने केंद्रीय छत्तीसगढ़ की चौंसठ सीटें रखने जा रहा हूँ। जो जो सवाल आप में से पूछना चाहते हैं जरा हाथ खड़ा करें। ठीक, लीजिए पूछिए पहले।
सर, आप पार्टी अब इलेक्शंस लड़ रही है तो उस पर बीजेपी और कांग्रेस के ऊपर क्या असर पड़ेगा?
आम आदमी पार्टी छत्तीसगढ़ में चुनाव लड़ रही है, उसका क्या असर पड़ता हुआ दिखाई दे रहा है आपको, कितना इंपैक्ट है? भावेश।
देखिए, छत्तीसगढ़ में स्पेशली यदि बात करें, क्योंकि आज हम लोग छत्तीसगढ़ की बात करें, छत्तीसगढ़ में आठ दस ऐसी सीटें हैं जहां पे आम आदमी पार्टी का प्रभाव दिख रहा है। अब वो सीटें नहीं जीतेंगे ये भी फैक्ट है, क्योंकि उनके कैंडिडेट उस स्तर के नहीं है। लेकिन आपने देखा होगा उनका मैनिफेस्टो देगा जो उन्होंने दिल्ली में इंप्लीमेंट किया, तीन सौ यूनिट बिजली फ्री करेंगे, फिर वो पुराने जो बिजली बिल चालीस हज़ार पचास हज़ार हो वो भी माफ़ करेंगे, फिर बहुत सारे ऐसे योजना जो सिमिलरिटी लगभग कांग्रेस के मैनिफेस्टो से मिलती जुलती है, तो उसका कुछ ना कुछ असर होगा जो कहीं ना कहीं कांग्रेस को कुछ हद तक नुकसान करेगी।
कांग्रेस को नुकसान करेगा या फायदा करेगा?
नहीं, कांग्रेस को नुकसान करेगी, क्यों?
कांग्रेस को नुकसान होगा आम आदमी पार्टी के वहां जाने का।
बिल्कुल। देखिए, अब अरब अरविंद केजरीवाल जी की अब की पॉलिटिक्स है वो शायद बीजेपी को ज़्यादा नुकसान कहीं नहीं करने वाली। फिलहाल जो आप देखें उनका जो जिस तरह का नेशनल पॉलिटिक्स में जिस तरह का योगदान है, तो अब जहां भी वो जाते हैं वो कहीं ना कहीं
हम्म नहीं, ये तो सवाल उनको लेके हमेशा ही बना रहता है कि अरविंद केजरीवाल नुकसान करना किसका चाहते हैं, कांग्रेस का करना चाहते हैं या बीजेपी का करना चाहते
नहीं, आपने उदाहरण के तौर पर गुजरात देख लीजिए, गुजरात में उन्होंने किस तरह कांग्रेस का नुकसान किया था।
हैं? जी
गुजरात में जो कांग्रेस का भी पिछले दो हज़ार सत्रह में आप देख लीजिए, जो कांग्रेस वहाँ पे लगभग लगभग बीजेपी को फाइट, बहुत अच्छी फाइट दी थी, वो घट के कितने पे आ गई थी, तो उसका एक अच्छा खासा योगदान।
नहीं, देखिए, इन इन असेंबली इलेक्शंस ने ये अच्छा मौका आया इसकी बात करने का। ये तो आपको दिखाया ना कि ये जो अपोजिशन का अलायंस है, इंडिया गठबंधन जो है, ये जब व्यवहारिक व्यवहारिक तल पर आता है तो फिर इसमें आपको दिक्कतें दिखाई देना शुरू हो जाती हैं। अभी मध्य प्रदेश की बात आपने देखी है, जितनी नाराजगी दिखाई अखिलेश यादव ने, आ, कहा है चिरकुट नेता लोग हैं सब कांग्रेस वाले, हम हमारा टाइम बर्बाद किया, इनको नहीं करना था अलायंस तो बता देते पहले, हम अपने आदमी भेजते ही नहीं। ऐसे ही अब यहाँ आप देख लीजिए, अरविंद केजरीवाल इंडिया अलायंस का हिस्सा है, लेकिन आ, जिन्होंने सर्वे किया है वो आ, साफ जो है वो आपको बता रहे हैं कि इसका जो नुकसान जो कुछ ना कुछ उठाना पड़ रहा है कांग्रेस पार्टी को। हर्षवर्धन जी, इंडिया अलायंस और ये छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश के उदाहरण क्या बताते हैं?
नहीं, एक तो ये कि आप ये सवाल मत पूछिए कि किसको नुकसान करेंगे। अरविंद जी सिर्फ अपने फायदे के लिए काम करते हैं, तो कोई किसी का नुकसान नहीं करते। अब उनके फायदे में किसी का नुकसान हो जाए, कहीं कांग्रेस का हो जा रहा है, कहीं मतलब अलग अलग जगह पे होगा, लेकिन बहुतायत तो उनकी राजनीति कांग्रेस के लिए ही घातक है। वो उसी स्पेस को, उसी जगह की लड़ाई लड़ रहे हैं।
अब छत्तीसगढ़ में क्या होगा, जो सवाल आया था मेरा लग, मुझे लगता है नॉन इशू है। मतलब भावेश जी होकर आए हैं, हो सकता है वो दस सीटों की बात कर रहे हैं, मुझे लगता है एक भी सीट पर वो प्रभावी कोई भूमिका होगी, उनकी वजह से कोई परिणाम बदलेंगे ऐसा नहीं। हो सकता है कि कुछ जगहों पर कुछ वो वोट पाए, उनका कोई एक आध प्रत्याशी हो जो स्थानीय स्तर पर काम कर रहा हो। लेकिन इसका दूसरा परिणाम क्या है? दूसरा परिणाम यह है कि अब लोकसभा चुनाव से पहले जो एक विपक्षी गठजोड़ बना था, जिसको उन्होंने इंडिया नाम दिया था, वो गठजोड़ पूरी तरह से टूटता छिन्न भिन्न होता दिख रहा है। और अभी मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़ तीनों जगह जिस तरह से केजरीवाल जी लड़ रहे हैं, मध्य प्रदेश में जिस तरह से आ, समाजवादी पार्टी लड़ रही है और जिस तरह से तीखे एक दूसरे के ऊपर हमले कर रहे हैं, वो उस गठजोड़ पर भारी नुकसान कर रहे हैं। छत्तीसगढ़ में कोई बहुत बड़ा अंतर नहीं पड़ने वाला है।
लेकिन छत्तीसगढ़ में आ, जनता के जनता जो वोट डालने वाली है अब आने वाली दो हिस्सों में जब छत्तीसगढ़ में पोलिंग होगी, वो इस बार क्या किसी एक दल को बहुतायत में और भरपूर आशीर्वाद देने वाली है? यहां भी कोई नजदीकी मामला होगा? ये एक सवाल जरूर है। इसका जवाब आपके सामने मैं रखने जा रहा हूं। केंद्रीय छत्तीसगढ़ की चौसठ सीटों का सर्वे आइए अब देख लेते हैं। ये चौसठ सीटें जो हैं यहां बिलासपुर, जांजगीर चांपा, राजनांदगांव, दुर्ग, रायपुर और महासमुंद, ये सारा इलाका पड़ता है। 2018 में कांग्रेस पार्टी ने इन चौसठ सीटों में से तिरतालीस सीटें जीती थी और बीजेपी को सिर्फ चौदह सीटें मिली थी। 2023 में क्या हो रहा है, अभी के हालात क्या बता रहे हैं, आइए देख लेते हैं क्या है छत्तीसगढ़ के दिल यानी सेंट्रल छत्तीसगढ़ के नजर में अपने नेताओं के लिए। 28 सीटें भाजपा जीत सकती है यहां पर, चौंतीस सीटें कांग्रेस पार्टी जीतती हुई हमें दिखाई दे रही है। Number one party Congress party बनकर यहां भी उभर रही है और इसी के साथ आप देखेंगे कुल 90 सीटों का सर्वे क्लियर हो गया। कांग्रेस पार्टी 50 सीटें जीतती हुई दिखाई देती है और भारतीय जनता पार्टी 38 सीटें, यानी छत्तीसगढ़ में क्लियर मेजॉरिटी के साथ, क्लियर मैंडेट के साथ कांग्रेस पार्टी की सरकार जो है हमें बनती हुई फिलहाल दिखाई दे रही है, जो कि 50 सीटें जीतती हुई हमें दिखाई देती है। 46 यानी आधा अगर आप 90 का करें तो 45, एक सीट ऊपर, 46 सीटों वाला वो जादुई आंकड़ा है सरकार बनाने के लिए जो चाहिए, और उससे चार सीटें ज्यादा अभी के हालात में कांग्रेस पार्टी सरकार बनाने लायक नंबर ला सकती है 50 सीटें जीत करके। भारतीय जनता पार्टी की जो दुर्गति पिछली बार हुई थी उससे बहुत बेहतर परिस्थिति में बीजेपी इस बार दिखाई दे रही है। ये कॉन्टेस्ट है, इतना आप जरूर मानेंगे कि छत्तीसगढ़ के अंदर एक जबरदस्त लड़ाई लड़ रही है भारतीय जनता पार्टी कांग्रेस पार्टी से, लेकिन शायद एक घोषित चेहरा ना होना या और तमाम वजह, उसकी वजह से बीजेपी शायद चर्चाओं में इतना कैंपेन में नहीं आई। लेकिन आप देखिए अड़तीस सीटें अगर ओपिनियन पोल में भी लगता है कि वो जीत सकती है, इसका मतलब बीजेपी चुनाव में मजबूती के साथ उतरती हुई दिखाई दे रही है। लेकिन bhupesh baghel क्लियर मेजॉरिटी के साथ सरकार बना सकते हैं, इसके आसार हमें दिखाई दे रहा है। वोट परसेंटेज देखिए जरा, अंतर कितना है कांग्रेस और भाजपा के अंदर। कांग्रेस 45 परसेंट वोट, 45 परसेंट वोट, भारतीय जनता पार्टी 42 परसेंट वोट, तीन परसेंट का अंतर है। तीन परसेंट का अंतर एक नजदीकी मुकाबले के लिहाज से तो क्या हम नहीं कहेंगे कि बहुत ही बहुत ही कांटे का मुकाबला, लेकिन तीन परसेंट का गैप जो है वो बीजेपी अपने लिए बहुत बुरा भी नहीं मानेगी। 18 में जो परिस्थिति उसके सामने रही थी, और बेहतर यहां से क्या भारतीय जनता पार्टी कर सकती है, अब जो चुनाव में जितना वक्त बाकी है इसको और नजदीकी मामला बना सकती है क्या, ये पार्टी के लिए एक चुनौती होगी, पार्टी के लिए एक परीक्षा के तौर पर हमें इसे देखना होगा। लेकिन कांग्रेस पार्टी भी अभी इस सर्वे के हिसाब से आ, ऐसा नहीं मान सकती कि सब कुछ बहुत कंफर्टेबल है। पार्टी 50 सीटों पर खड़ी हुई दिखाई दे रही है, मेजॉरिटी मार्क के ऊपर दिखाई दे रही है, लेकिन वो जितनी सीटों पर अपने आप को सहज महसूस करती उतना शायद इस बार नहीं है। लेकिन फिर भी कांग्रेस पार्टी नंबर वन पार्टी बनती हुई साफ हमें दिखाई दे रही है। आप तुलना भी कर सकते हैं 2018 और आज की परिस्थिति में जो ओपिनियन पोल है, वोट शेयर का अंतर अगर आप देखें तो आपकी स्क्रीन पर बीजेपी का 9 परसेंट का वोट बढ़ रहा है इस बार, तो सोचिए पिछली बार कितना पीछे चला गया होगा। 42 परसेंट पर 33 से 42 परसेंट पर आई है। कांग्रेस पार्टी ने भी 2 परसेंट वोट जोड़ा है, 43 परसेंट से 45 परसेंट। अन्य का वोट शेयर जो वो कम हो गया, यानी अब ये टू हॉर्स रेस बनकर दिखाई दे रही है कांग्रेस और बीजेपी के बीच में। अन्य का नंबर नीचे आया, 11 परसेंट डाउन हुआ है। तो ये लड़ाई आपको दिखाई दे रही है बीजेपी कांग्रेस के बीच, जिसमें नंबर वन उभर कर आती हुई दिखाई दी कांग्रेस पार्टी एक बार फिर आज के हालात में। राहुल जी,
देखिए, बड़ा साफ है, जैसा आपके सर्वे भी दिखाता है। देखिए, अगर आप बेमन से किसी चुनाव में जाएंगे, आप एक आपके पास एक बड़ा चेहरा था रमन सिंह का, जो कि एक सफल जो है मुख्यमंत्री रह चुके हैं, उनको आगे नहीं करेंगे, आप संगठन की जो आपकी शक्ति है उसे इस्तेमाल नहीं करेंगे, तो ये परिणाम तो होंगे ही। और जैसा कि आप तो थोड़ा उदार मुझे लगता है होके जो है बीजेपी की सीटें दिखा रहे हैं, मुझे नहीं लगता कि इतनी सीटें भी आएंगी वहाँ पर। और मुझे ये भी लगता है कि बीजेपी को वहाँ पर उनका संगठन अच्छा है बीजेपी का छत्तीसगढ़ में, उन्हें वहाँ काम करने की ज़रूरत है। वहाँ छत्तीसगढ़ में अपने जो चेहरे हैं उनको उभारने की ज़रूरत है, ख़ासतौर से रमन सिंह के चेहरे को आगे लाने की ज़रूरत थी। लेकिन अब बीजेपी की क्या स्ट्रेटजी इसके बाद होती है ये देखना होगा।
हम्म नहीं, आपको ये अड़तीस जो दिखाई दे रहा है और 43 परसेंट वोट, ये आपको ओवर एस्टिमेशन लग रहा है, ज्यादा है?
मुझे लग रहा है ये भी ज़्यादा है, बीजेपी को इतनी सीटें भी वहाँ पे आएंगी ये मुश्किल है।
बताएं भावेश।
राहुल जी, राहुल जी ये मेरा, ये मैं अपने तरफ से कुछ नहीं जो होता इसमें, ये जनता का होता है, ये मैं बार बार बताता हूँ। <laughs> इसमें मेरा अपना योगदान सिर्फ इतना होता है, जब वोट शेयर आता है उसमें मैं एनालिसिस करके बताता हूँ। अभी एनालिसिस मैंने कैसे किया, क्योंकि वोट शेयर तो तीन परसेंट का सिर्फ गैप है। देखिए आप देखेंगे कांग्रेस का
मैंने सिर्फ कहा कि आप बीजेपी की तरफ उदार हैं थोड़े से।
<laughs> उसका मतलब वही हुआ जो आप कहना चाह रहे थे। तो इसमें आप देखिए जो वोट शेयर का लगभग तीन परसेंट का ही गैप दिख रहा है, लेकिन सीटों के मामले में लगभग बारह सीटें जो कांग्रेस की देखिए, उसका मतलब ये हुआ, देखिए कांग्रेस का वोट शेयर भी दो परसेंट बढ़ रहा है, इसका मतलब प्रो इनकम्बेंट गवर्नमेंट है। कांग्रेस के खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी जरूर है, लेकिन चूंकि बीजेपी बहुत ही पीछे थी, बहुत ही उसकी सेंटर स्टेट लीडरशिप बहुत ही क्राइसिस से गुजर रही है, उसका एक नुकसान बीजेपी को हो रहा है। दूसरा आप देखेंगे जो आप कह रहे हैं कि बीजेपी इतना आगे कैसे बढ़ी, उसके बहुत सारे रीजंस हैं। अभी बीजेपी ने एक सतनामी जो दलित समाज के आते हैं उसके एक नेता को अपने में शामिल किया, इसका बहुत प्रभाव हुआ था 2018 में। लगभग 10 ऐसी सीटें जो दलित सुरक्षित सीट हैं उसका उस पर प्रभाव होता है और लगभग 30 ऐसी सीटें जिस पर प्रभाव होता है, तो वो सब सारे फैक्टर है। दूसरा जब मैंने कहा साहू जो लगभग 12 परसेंट आते हैं वो एक प्रभाव डालते हैं जिसका बीजेपी ने उनके एक नेता को आगे बढ़ाया। दूसरा आपने याद अभी जब हम लोग दंगा की बात करें तो एक बिरनपुर दंगा हुआ था जिसके एक जो बच्चे मारे गए थे उनके पिता को बीजेपी ने टिकट दिया, जो जिसका एक बहुत प्रभाव देखा जा रहा है।
अभी दिया,
दूसरा देखिए, मैं और सज्जन चूंकि इस फील्ड से आते हैं तो दोनों ही इस चीज़ से एग्री करते हैं, छत्तीसगढ़ बीजेपी के लिए मध्य प्रदेश और राजस्थान से ज़्यादा ईजी होता है। यदि
आप दोनों एग्री होने के लिए एग्री हो चुके हैं।
देखिए, मैं इसमें एक <clears throat> मैं इसमें एक बात जोड़ना चाहूँगा।
हम एग्री करते हैं इस बात से कि बीजे
देखिए, आप अगर ये सब बातें करेंगे तो वहाँ पे लगभग 39 जो सीटें हैं वो आरक्षित सीटें हैं। एससी अगर हम देखेंगे 28 29 सीटें जो है वो एसटी के लिए और बाकी 10 सीटें उसके लिए।
सर ये ये विडंबना ही है ना सर, ये विडंबना ही है सर, ये विडंबना ही है कि कहीं भी दलित कहीं हंड्रेड परसेंट हो या कोई ओबीसी हो, वो तो ये ब्लॉक कभी किसी को वोट करती नहीं।
मैं मैं ये कहना चाहूँगा, मैं पूरा करूँगा इस पे। मैं ये बोलना चाहता हूँ कि देखिए, बिहार में जो
सबके सबके कास्ट जो होता है ना, सब कास्ट भी होते हैं, वो भी हमें ध्यान रखना पड़ेगा। आप यूपी में ही देख लीजिए,
चल ठीक है, ठीक, एक बार पॉइंट आ जाए उनका,
मैं जैसे बिहार के कास्ट सर्वे की वहाँ पे मांग उठनी शुरू हो गई है, वहाँ पर जो राज्य सरकार है उसने इन लोगों को आरक्षण देने के लिए जो है, जो पिछड़ी जातियाँ हैं उनको आरक्षण देने के लिए एक बिल लेके आए थे।
यूपी
उनका ये कहना है कि जो वहाँ पर राज्यपाल हैं उन्होंने इस बिल को रोक दिया। ये सब बातें बीजेपी के विरोध में जाएंगी वहाँ। ये सब बातें ऐसी हैं जो कि वहाँ की जो डेमोग्राफी है, वहाँ के जो लोग हैं वो
पॉइंटेड दो तीन बातें बताइए। बीजेपी, आप क्यों मानते हैं कि ये नंबर जो अभी दिखाई दे रहे हैं ये भी ज्यादा है बीजेपी के लिए?
देखिए, मैंने पहले भी कहा था कि जो मुद्दा बीजेपी का है, बड़ा मुद्दा जो हिंदुत्व का मुद्दा, उसे वहाँ की राज्य सरकार छीन चुकी है।
ठीक है,
मैंने अभी आपको बताया कि जो पिछड़े वर्ग का जो इश्यूज़ हैं वो ऐसे हैं। आप जो वहाँ पे ट्राइबल पॉपुलेशन है उसमें आप अपना जो है ज़ोर नहीं दिखा पाए। बीजेपी का ज़ोर वहाँ होना चाहिए था, संघ का काफ़ी काम होता है ट्राइबल एरियाज़ में, लेकिन वो भी नहीं दिखाई देता।
ठीक है,
आपका चेहरा जो है, जो चेहरा होना चाहिए था बड़ा, वो भी नहीं है वहाँ पे है। तो ऐसा क्या फैक्टर है जो आपके फेवर में जाए?
चेहरा नहीं है, हिंदुत्व का कार्ड आपसे मुख्यमंत्री ने छीन लिया या कम से कम उसके कुंद कर दिया उस हथियार को। मुद्दे की बात चलिए तो छत्तीसगढ़ का क्या है बड़ा मुद्दा, लोग क्या मानते हैं, आइए उस सवाल पर भी देख लेते हैं क्या जवाब हमें मिला था। कि कौन से इशू हैं लोगों के बीच में सबसे ज्यादा इस वक्त जो जिनसे वो प्रेरित होते हैं। इसमें आप देखेंगे बेरोजगारी 20 परसेंट लोग मानते हैं बड़ा मुद्दा, महंगाई 15 परसेंट, भ्रष्टाचार करप्शन 16 परसेंट लोग, हिंदुत्व एक फैक्टर है 14 परसेंट लोगों के लिए, विकास 20 परसेंट लोगों के लिए आ, एक मुद्दा है। चार परसेंट लोग राष्ट्रवाद पर, आठ परसेंट लोग जो हैं वो लॉ एंड ऑर्डर पर को ध्यान में रखते हुए वोट करते हैं। ये बड़े इश्यूज हैं। तो हिंदुत्व ऐसा नहीं है कि लोगों के लिए चर्चा में नहीं है, लेकिन आप देख सकते हैं उस मुद्दे में इतनी इतनी ताकत अगर होती तो शायद वो बीजेपी के बीजेपी को आपको कुछ और नंबर जो है वो यहाँ पर बढ़ते हुए दिखाई देते। अभी जैसा हम लोग चर्चा कर रहे थे, जब गृहमंत्री गए तो एक कोशिश हुई है वहां पर हिंदुत्व के मुद्दे को रिवाइव करने की। क्या ये इन चंद हफ्तों में ऐसा हो पाएगा, ये हमें देखना पड़ेगा। आज की तस्वीर तो यही है हर्षवर्धन जी।
नहीं, मुझे लगता है कि मोटा मोटा ये तस्वीर बहुत कोई, जिसको कहें कि मेरे मुताबिक बहुत कोई इसमें उलटफेर हो ऐसा नहीं दिखता है।
आप सहमत हैं लगभग है, ठीक है
हाँ, लगभग सहमत हूं, लेकिन ये बात सच है कि भारतीय जनता पार्टी ने जिसको कहते हैं ना कि जमीन पर लड़ना, वो नहीं दिखा। और कई बार हम कहते हैं कि चुनाव तो देखिए अंत में सेंटिमेंट पर जाता है, और जो मैं उस सर्वे के उस आंकड़े पर बात कर रहा था कि आप कितने लोग कांग्रेस के पक्ष में हैं, कितने भाजपा के, औसत वाला जो हिस्सा है अगर उसको आप नहीं अपने पास ले आ पा रहे हैं तो कैसे आप आगे बढ़ेंगे।
जी।
लेकिन एक जो चीज होती है ना कि जमीन पर जो जब दो पार्टियां सिर्फ लड़ती हैं तो आमने सामने के नेता बहुत लड़ाई लड़ रहे होते हैं। हो सकता है कि ये उसका परिणाम हो, लेकिन ओवरऑल अगर कहें तो मैं राहुल जी से सहमत हूं कि भाजपा का सेंटिमेंट बहुत लो है। लेकिन अगर जिसको हम कहते हैं कि क्या bhupesh baghel की सरकार ने काम कई ऐसे किए हैं तो उनके ऊपर ढेर सारे आरोप हैं, बहुत सी मुश्किलें हैं, उसको भाजपा कुछ भुना पाएगी तो शायद ये परिणाम ला पाएगी।
आप चेहरे की बात बहुत हुई, लीडरशिप, बीजेपी ने अपनी लीडरशिप को या तो बैक नहीं किया या लीडरशिप बदली नहीं। तो देखिए क्या रमन सिंह को लेकर के लोगों के बीच में क्या रिएक्शन था, bhupesh baghel को लेकर के लोग क्या नजरिया रखते हैं जब हम पर्सनालिटी की बात करते हैं कि ये नेता आपको कैसा लगता है या आपका मुख्यमंत्री कौन होना चाहिए, सीधा सवाल था। तो 43 परसेंट, तैंतालीस परसेंट लोग कहते हैं bhupesh baghel मुख्यमंत्री हमारा होना चाहिए। रमन सिंह के नाम पर 33 परसेंट लोग हामी भरते हैं, 10 परसेंट का गैप है देखिए bhupesh baghel और रमन सिंह के बीच में। चौथा जब आप नाम आता है तो देखिए कितना 30 परसेंट पीछे चले जाते हैं। टीएस सिंहदेव मात्र 4 परसेंट, अरुण साव केवल 3 परसेंट। तो लड़ाई लोगों की नजर में, जहन में लड़ाई तो दो ही लोगों के बीच है, bhupesh baghel और रमन सिंह के बीच में, और रमन सिंह उसमें पिछड़ रहे हैं। अब ये सवाल तो लगातार बना रहेगा, इस पर बहुत लोग बहुत बात हो गई इस पर। पार्टी अगर रमन सिंह को ही थोड़ा और पुश करके धक्का देकर के अपना चेहरा बनाती तो ये तैंतीस परसेंट क्या ज्यादा बढ़ता?
नहीं, इस पर मैं सहमत नहीं हूं सौरभ जी, ये बात बार बार हो रही है।
जी बोलिए।
रमन सिंह उतर रहे हैं, ये उतर के तैंतीस पर पहुंचे हैं, इनके चढ़ने की गुंजाइश कम है।
हम्म
नया नेता भारतीय जनता पार्टी को खोजना चाहिए। पंद्रह वर्ष अगर आप मुख्यमंत्री रहते हैं और उसके बाद बड़ा जीवट हो तो आप पलट कर आते हैं, बहुत जीवट चाहिए उसके लिए। हम लोग ये सारी बात कर रहे हैं और
चेहरा, वो चेहरा खोजना पांच साल बहुत होता है क्या चेहरा खोजने के लिए?
बहुत होता है। या तो रमन सिंह ही इतनी ताकत दिखा देते तो आज हम बात कर रहे होते कि उनको आगे बढ़ाना चाहिए।
ठीक है,
रमन सिंह उस जगह से पीछे जा चुके हैं, वो ढलान पर हैं, अब उनको कितना भी कोशिश करके आप bhupesh baghel के सामने खड़ा नहीं कर सकते थे।
चलिए ये सर्वे है, अभी हमारा सर्वे कह रहा है छत्तीसगढ़ में कांग्रेस पार्टी की आसानी से सरकार बन सकती है, लेकिन थोड़ी और कंफर्टेबल होने के लिए और थोड़ी सी मेहनत जो है कांग्रेस को करनी पड़ेगी। बीजेपी के लिए दिक्कत छत्तीसगढ़ में बिल्कुल साफ साफ दिखाई दे रही है। अब अंत में हमारे पास तीन चार मिनट का समय, मैं आपके सवाल ले लेता हूं। जी, किनके पास सवाल है? अभी आपने पूछा था सवाल, और कोई? और कोई? चलो तुम पूछो।
Thank you.
आ, सर मेरा जो सवाल है वो ये है कि जो पार्टीज़ होती है वो जो चुनाव अभी लड़ रही है छत्तीसगढ़ में, वो अपने पॉइंट के बेसिस पे चुनाव लड़ रही है, लेकिन आफ्टर चुनाव जो वो सत्ता में आते हैं एंड वो अपने जो पॉइंट है उनको फुलफिल नहीं करते, उसके लिए क्या प्रावधान होना चाहिए कि आप अगर वो फुलफिल नहीं करेंगे वो आने वाले इलेक्शन में उनको चांस मिलेगा या नहीं मिलेगा, इस पर आप क्या कहना चाहते हैं?
मतलब अपना मुद्दा अपनी वादा पूरा नहीं किया तो कुछ तो जनता के पास भी हथियार होना चाहिए ना।
नहीं, भूपेश bhupesh baghel ने वादे पूरे नहीं किए, उन्होंने शराबबंदी का वादा किया था, नहीं किया पूरा। उन्होंने कहा था कि वो आवास बनाएंगे गरीब लोगों के लिए, नहीं किया पूरा। तो उसका क्या मतलब हमारे सर्वे में ही उसका वो रिफ्लेक्शन नहीं है कि ऐसा
कांग्रेस डाउन हो रही है,
तो इसीलिए सर जो मेरा सवाल है, इसीलिए मैं आपसे ये सवाल करना चाहता हूँ कि उनके लिए क्या हम सेंशन के लिए लगाया जाए कि वो वो अपने वादे हैं जो उनको सीरियसली ले एंड जिससे देश का भी कुछ विकास होने में कुछ स्पीड ज़्यादा आए।
जनता
कोई झूठ बोल रहा है तो उस पर कोई
नहीं मुझे
जन, जनता को भी ये याद रखना चाहिए कि ये वादा किया था और पूरा नहीं किया।
कार्रवाई होनी चाहिए, उनको ऐसा लगता है।
नहीं, और मुझे लगता है पांच साल इतने भी ज्यादा नहीं होते हैं पॉलिसी इंप्लीमेंट करने के लिए। अगर कोई नहीं कर रहा है तो पांच साल में हटा दीजिए, यही तो है ना, बीच में क्या जरूरत है।
नहीं, जैसे आपने शराबबंदी वाली बात की, bhupesh baghel ने कह दिया कि हाँ मैंने कहा था शराबबंदी करने का वादा किया था, लेकिन लोग लोग नकली शराब पीने लगे, जहरीली शराब पीने लगे जब बैन किया, तो इसीलिए मैंने बैन नहीं किया। पर जवाब तो नेता के पास खूब होते हैं।
नहीं तो बिहार में भी शराबबंदी, वहां पे भी नक... <laughs> मुझे लगता
वहां उल्टा है, वहां तो वहां तो नीतीश कुमार कहते हैं जो शराब पिएगा वो मरेगा ही, तो वहां केस ही अलग है।
तो इसलिए
जी पूछिए।
सर, कल ही यानी 20 अक्टूबर को एक ट्राइबल बीजेपी नेता की, छत्तीसगढ़ के एक नेता की हत्या की गई है और अरुण साव जो वहाँ के बीजेपी अध्यक्ष हैं छत्तीसगढ़ के, उन्होंने कहा कि ये टारगेटेड किलिंग है। तो क्या इसका कोई फ़ायदा बीजेपी को आने वाले चुनाव में मिल सकता है?
आपने बीजेपी का जो स्ट्रक्चर है छत्तीसगढ़ में काम कैसा कर रहा है, छत्तीसगढ़ आपने देखा सज्जन?
आ, उसमें क्या है कि देखिए, जो कल हत्या हुई है वो एक घटना है, सिंगल घटना है, लेकिन ओवरऑल अभी क्या है कि बीजेपी की समस्या क्या है कि इन्होंने टॉप गन्स को उतारे हैं तीनों प्रदेश में, राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में। लेकिन छत्तीसगढ़ में इनके साथ समस्या ये है कि चाहे वो ब्रजभूषण, बृजमोहन अग्रवाल हो या रमन सिंह हो, वो छत्तीसगढ़िया वाला जो लोकल जो नैरेटिव है उसको काउंटर करने के लिए इनके पास बहुत ना तो ट्राइबल लीडर है ना तो दलित लीडर है, ओबीसी लीडर इनके पास है। तो एक तो वहां पे वो वीक है। और एक सबसे बड़ी बात है कि आप ओपीडी ट्रीटमेंट में हमेशा कोताही बरतेंगे और लास्ट मोमेंट में आईसीयू ट्रीटमेंट देके पूरा सक्रियता दिखाएंगे, तो वो संगठन अभी सक्रिय है, हर तरह से काम कर रहा है। तो उस परिप्रेक्ष्य में आप देखें जो सीटें मिल रही हैं अड़तीस सीटें, इसमें मान के चलिए ये प्लस फाइव या माइनस फाइव हो सकता है।
आप पहले सहमत हैं या नहीं है? वो कह रहे थे राजी हैं आप उनसे।
नहीं, हम बिल्कुल राजी हैं और हम तो ये कह रहे हैं कि इसको अड़तीस को उसमें पांच बढ़ भी सकता है और पांच नीचे भी हो सकता है। लेकिन एक चीज है, बीजेपी के बावजूद जनता इतनी सीट बीजेपी को दे रही है। छत्तीसगढ़ में कोई एफर्ट नहीं है, क्योंकि ये वही है कि एक थर्ड डिवीजन से पास किया हुआ विद्यार्थी टॉपर हो जाए, अगर वॉक ओवर उसे मिल जाए, वो अकेला कंटेस्टेंट हो, तो बीजेपी ने वॉक ओवर दे दिया।
इसमें आप बीजेपी का कोई एफर्ट नहीं है।
तो bhupesh baghel बड़े वो सक्रिय और चाणक्य दिख रहे हैं।
चलिए, इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग थॉट सज्जन का है, ले पूछे।
सर मेरा क्वेश्चन ये है कि जैसे कि आईएएस, आईपीएस इन सब के लिए एंट्रेंस होते हैं, इतने टफ एंट्रेंस होते हैं, तो जो पूरा मुल्क चला रहे हैं, पूरा देश जिनके हाथों में है, उनके लिए कोई एंट्रेंस क्यों नहीं है आखिर?
क्या बात है।
नहीं नहीं, ये ये एक तो ये कि देखिए अभी हमारी संसद ने महिला आरक्षण कर दिया है, उनतीस से आप जा सकती हैं, तैयारी करके एक बार देखिए। मुझे लगता है कि आईएएस का एग्जाम देश में नेता बनने की परीक्षा से बहुत कम होता है। आप एक कमरे में छह घंटे आठ घंटे लगातार पढ़िए, आप आईएएस बन जाएंगे, पीसीएस बन जाएंगे, किसी भी राज्य की सेवा में आ जाएंगे। नेता बनने का इम्तिहान आपको हर दिन देना है। अब ये जनता के ऊपर है कि वो कितना करती है। और आईएएस आईपीएस तो सबसे ज्यादा, उनकी तो कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं, एक बार बन गया सारी जिंदगी रहता है। नेता को तो हर पांच साल में आप गिरा देते हैं, उसकी जिंदगी ज्यादा मुश्किल है। इसलिए ये वाला सवाल थोड़ा सा करने से पहले सोचिए अपने आसपास के भी देखिए।
चलिए,
ये तो क्वेश्चन है कि मतलब जो है नेता जो होते हैं वो एक बार अपना चुनाव जीत जाते हैं, उसके बाद वो लोग ऐसे ही हाथ पे हाथ रख के बैठ जाते हैं, वो जनता को पूरी तरह भूल जाते हैं। लेकिन आईएएस आईपीएस जो होते हैं वो अपनी ड्यूटी निभाते हैं भाई, उनको अपने उनके उनको जो है सवालों
नहीं नहीं आप
अच्छा नहीं, ठीक ठीक, वो चाहती है नेताओं की अकाउंटेबिलिटी तय हो।
का जवाब देना होता है। लेकिन नेता जो होते हैं ना, लेकिन
आपकी भावना अच्छी है, आपका सवाल अच्छा है। आप आईएएस आईपीएस बनना चाहती हैं या नेता बनना चाहती हैं?
नहीं, मैं बस ये मैं बस एक एडवोकेट बनना चाहती हूँ, that's all.
बहुत शुभकामनाएं आपको और बहुत धन्यवाद आप लोग आए, आपने इतने खूबसूरत सवाल पूछे, जानकारी वाले सवाल आप लोगों ने पूछे। मेहमानों का बहुत शुक्रिया। भावेश ने सर्वे किया, भावेश झा, सज्जन कुमार हमारे साथ थे, राहुल महाजन जी, हर्षवर्धन त्रिपाठी जी, बहुत धन्यवाद आपका। तो देखिए, ये तीन दिन की सीरीज थी जिसमें हमने चार राज्यों का ओपिनियन पोल आपको दिखाया और स्कोर की अगर आप बात करें तो बीजेपी दो, यानी राजस्थान और मध्य प्रदेश, हमारा पोल कहता है इन दोनों जगह बीजेपी की सरकार बननी चाहिए, बन सकती है आज के हालात में। कांग्रेस के खाते में एक, जहां वो छत्तीसगढ़ में स्कोर कर करती हुई दिखाई देती है, और बीआरएस यानी केसीआर वो सरकार बना सकते हैं तेलंगाना के अंदर। बीजेपी दो, कांग्रेस एक, बीआरएस वन। ये हमारी तरफ से इन चार राज्यों का आ, स्कोर कार्ड है जो भी आपने देखा। लेकिन ये सर्वे है, नतीजा नहीं, नतीजा तो आपको देना है।